हाय फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसे सेंट से प्रेयर करने जा रहे हैं जिनसे प्रेयर करने के बाद ये मान्यता है कि कोई भी विशेज़ या कोई भी प्रेयर अनआंसर्ड नहीं रह जाती है। मतलब आपके की गई प्रार्थना या फिर आपकी बोली गई जो भी बातें हैं, विशेज़ हैं, उनका आंसर आपको ज़रूर मिलता है। ओके, सो, uh, बहुत सारे सेंट के प्रेयर मेरे चैनल पे अपलोडेड हैं। सेंट रीटा, सेंट एक्सपेडाइट, इस तरह से करके काफ़ी सारे सेंट हैं। एंड यस, uh, हर सेंट बहुत हेल्प करते हैं, बहुत हेल्पफुल हैं। ठीक है, अभी तक हम यही uh, सुनते आ रहे हैं, देखते आ रहे हैं कि ये जो सेंट हैं ये जीसस के बड़े पास हैं, बहुत करीब रहते हैं, इसलिए हमारी विशेज़ उन तक जल्दी से पहुंचा देते हैं, राइट। आज जिस सेंट की बात करने जा रही हूँ वो एक्चुअल जीसस के फादर ही हैं। ठीक है, सो uh, जो भी इनके बारे में मैंने पढ़ा जाना उसके अकॉर्डिंग इनका नाम St Joseph है। ओके, एंड यस, ये Spouse हैं वर्जिन मैरी के, राइट। एंड इसीलिए हम ये मानते हैं कि St Joseph से अगर हम कोई भी प्रेयर करते हैं या कोई भी प्रार्थना बोलते हैं, अपने दुख तकलीफ़ों को बयान करते हैं, तो उसमें हमें मदद मिलती ही मिलती है। मतलब कि कोई भी प्रेयर अनआंसर्ड नहीं रह जाता, simple. Okay, so Saint Joseph का जो प्रेयर है यहाँ पे इंग्लिश हिंदी दोनों में मैं दूंगी। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, प्रेयर में दो पार्ट्स होते हैं, राइट। पहला पार्ट होता है कि जिसमें आप जिस भी डिवाइन एनर्जी से, पावर से या ऑलमाइटी से अगर प्रेयर कर रहे हैं तो उनके you know उनके पावर्स के बारे में पहले हम बात करते हैं, उनकी जो क्षमताएं हैं उनको हम, या फिर क्या किस चीज़ की वजह से हम उनको मान रहे हैं, क्योंकि वो चीज़ जब हम बखान करना शुरू करते हैं या प्रेयर में हम पहले उसको बोलना शुरू करते हैं, उससे होता क्या है, हमारा मन ना हर चीज़ बिना ट्रस्ट के किसी भी चीज़ को अगर समझ लो कि आ, ऐसे एक्सेप्ट नहीं करेगा इस बात को कि हाँ ये wish हमारी ये पूरी कर सकते हैं। ठीक है, तो वो ट्रस्ट जगाता है असल में वो चीज़, राइट। आपके लिए ये करता है और सामने जिस एनर्जी के लिए आप ये कर रहे हो, जिस डिवाइन पावर के लिए आप ये कर रहे हो, जब हम उनकी पावर्स के बारे में प्रेयर में पढ़ते हैं तो असल में उनके भी पावर्स को तो इन्वोक कर रहे हैं, उनकी एनर्जीज को भी तो जगा रहे हैं, ताकि आप उनसे कनेक्ट कर पाओ, राइट। और जैसे ही आप कनेक्ट कर लेते हो, आपके मन में विश्वास है, सामने की एनर्जी पूरे हाई पावर पे है और आप कनेक्ट कर गए और आपने अपनी विनती प्रार्थना की, डेफिनेटली मैनिफेस्ट होगी, ज़रूर होगी, राइट। इसीलिए दो पार्ट्स हैं। पहला जिसमें कि आप सिर्फ उनके बारे में बातें कर रहे हैं, ठीक है, वो कहाँ से आए, कैसे आए, क्या पावर्स हैं, क्या मिरेकल्स हुए हैं, क्या उनकी क्षमताएं हैं, क्या स्ट्रेंथ है, राइट, उन सब चीज़ों के बारे में। और फिर सेकंड पार्ट होता है प्रेयर का, जहाँ पे कि आप अपनी विशेज़ बोलते हो, अपनी प्रार्थनाएं करते हो, आपकी लाइफ की क्या रिक्वायरमेंट्स है, किस चीज़ के लिए आप उन्हें पुकार रहे हो, उनसे बातें कर रहे हो। असल में तो प्रेयर्स में हम बात कर रहे होते हैं, ठीक है। सो जो भी बात आप उनसे कर रहे हो उसका कारण क्या है, क्यों आपने उनसे कनेक्ट किया है, वो बात आप एक्सप्लेन करते हो और वही तो आपकी असली प्रेयर हो जाती है, ठीक है। सो प्रेयर सिर्फ ये नहीं है कि अपनी विनती बोलना। पहला फेज़ होता है प्रेज करना। आप पहले प्रेज करते हैं डिवाइन एनर्जीज को, सेकंड पार्ट में आप प्रे करते हैं जहाँ पे कि आपकी रिक्वायरमेंट्स आ जाती है। थर्ड पार्ट भी ऐड ज़रूर करना चाहिए और वो होता है ग्रैटिट्यूड का, जो लास्ट में आप ग्रैटिट्यूड शो करते हो। लेकिन ये जो थर्ड पार्ट है ना ग्रैटिट्यूड का, इसको हम ऑफरिंग में रख देते हैं, ओके, कि जब हमारी विशेष पूरी होगी तो हम ऑफरिंग देंगे आपको। वो ऑफरिंग और कुछ नहीं है, हमारा ग्रैटिट्यूड है, हमारे वो खुशी का पल है जो हम उनसे शेयर कर रहे हैं, राइट। वो हम छोटे से स्वीट ऑफर कर दें या फिर चॉकलेट्स ऑफर कर दें, उतना ही बस उससे हम अपना ग्रैटिट्यूड शो कर रहे हैं, राइट। सो ये तीन पार्ट्स हो जाते हैं। अभी यहाँ पे St Joseph के प्रेयर को आ, मैं आपको सिर्फ इतना बोलूँगी कि तीन दिन आपको लगातार करना है, ओके। पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप आराम से एक जगह बैठ के कर सकते हैं। अगर टाइमिंग्स की बात करें हम कि किस टाइम पे बेस्ट है ये सारे दिन में, तो दिन वो होगा तीन बजे का, ठीक है। सो तीन बजे दिन में आप करोगे इस प्रेयर को और आराम से एक जगह बैठ जाइए। चाहे तो कैंडल ज़रूर जला सकते हैं। मोमबत्ती जब हम जला देते हैं ना एक अलग सी पार, वो फायर एनर्जी जो है वो वैसे भी हमारे तो वेदों में मेंशन्ड है कि जब तक अग्नि को हम साक्षी नहीं रखते हैं किसी भी प्रेयर में, किसी भी पूजा में, तब तक वो पूजा ट्रांसफ़र नहीं होती है उस डिवाइन एनर्जी तक। ओके, सो अग्निदेव को ही असल में ये कार्य मिला हुआ है, राइट। तो उसको थोड़ा सा क्लब करते हैं यहाँ पे, क्योंकि हर प्रेयर में इसीलिए मे बी शायद हम कैंडल्स, जोत, दीपक जला के ही पूजा अर्चना करते हैं, ठीक है। सो इसीलिए मोमबत्ती जलाना अनिवार्य है, ज़रूर जलाइए। एक किसी भी कलर की मोमबत्ती जला के आराम से शांति से एक जगह बैठिए। और फिर ये जो प्रेयर आप यहाँ आगे वीडियो में सुनने वाले हैं, इस प्रेयर को आप चाहें तो वीडियो के साथ कर सकते हैं, नहीं तो आप एक पेपर में लिख लीजिए और फिर अपने आप बैठ करके इस प्रेयर को पहले पढ़िए। इस प्रेयर का जो लैंग्वेज है ना इंग्लिश का, वो थोड़ा डिफरेंट है, ओके। और कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जैसे कि बहुत टिपिकल जो क्रिश्चियंस प्रेयर करते हैं वैसे, ठीक है। तो आप बस उसको प्रेयर कीजिए जिन लोगों को इंग्लिश में करना है। हिंदी का लैंग्वेज मैंने सरल रखा है ताकि समझ आ जाए। हिंदी में आप वैसे प्रार्थना कर सकते हैं, राइट। प्रार्थना के बाद जब मैं कहती हूँ कि आप अपने प्रेयर्स बोलिए, या फिर जब हम आते हैं कि अपने लिए प्रेयर कर रहे हैं या फिर कुछ मांग रहे हैं, वहाँ पे आप अपनी प्रेयर्स बोल सकते हैं, या पूरा प्रेयर पढ़ने के बाद आप अपनी प्रेयर, अपनी इच्छा के लिए प्रार्थना कर सकते हो।
सिर्फ तीन दिन करना है आपको ये। तीन दिन के बाद आप इसको छोड़ देंगे। ओके, अब बारी आती है डिवाइन पावर के हमें आंसर देने के। ठीक है, तो अब आपको वेट करना है उनके आंसर्स का। आपने उनको अपनी बात बोल दी, आपने प्रेयर कर लिया, नाउ वेट कीजिए। और हर प्रेयर का आंसर मिलता ही मिलता है, बशर्ते कभी-कभी हम बड़ी जल्दी डेस्परेट हो जाते हैं। ओके, सो डेस्परेट मत होइए। आपने अपनी प्रेयर की है, हर चीज़ को टाइम लगता है। सब्र रखिए, शांति रखिए, मन में होप्स हाई रखिए, सब कुछ अच्छा होगा। ओके, सो यस, आइए ये प्रेयर स्टार्ट करते हैं। एंड इसका मैं एक चैंट भी अपलोड करूँगी ताकि हम उस चैंट को जब करें तो फिर जल्दी से डिवाइन से कनेक्ट हो पाएँ। और जब हमारे पास अचानक से टाइम नहीं है कि हम प्रेयर्स पढ़ें, बैठें एक जगह बैठ करके तसल्ली से सब्र से पढ़ें, राइट, उतना टाइम भी नहीं है, तो कम से कम वो स्विच वर्ड चैन करके हम ऑलमाइटी से कनेक्ट करके अपने विशेस को के लिए या फिर कोई अर्जेंट सिचुएशन में फंसे हैं तो प्रे कर सकते हैं। ठीक है, अब इस वीडियो में आगे मैं वो दोनों प्रेयर्स यहाँ पे बता देती हूँ, सुना देती हूँ आप लोगों को, प्लीज़ ध्यान से सुन लीजिए।
To thee, O blessed Joseph, do we have recourse in our tribulation, and having implored the help of thy thrice holy Spouse, we confidently invoke thy patronage also by that charity wherewith thou wast united to the Immaculate Virgin Mother of God, and by that fatherly affection with which thou didst embrace the child Jesus, we beseech thee and we humbly pray that thou wouldst look graciously upon the inheritance which Jesus Christ hath purchased by his blood, and assist us in our needs by the power and strength. Most watchful Guardian of the Holy Family, protect the chosen people of Jesus Christ. Keep far from us, most loving Father, all blight of error and corruption.
Mercifully assist us from heaven, most mighty defender, in this our conflict with the power of darkness, and even as of old thou didst rescue the child Jesus from the supreme peril of his life. So now defend God, Holy Church from the snares of the enemy and from all adversity. Keep us one and all under thy continual protection, that we may be supported by thine example and thine assistance, may be enabled to lead a holy life, die a happy death, and come at last to the possession of everlasting blessedness in heaven. Amen. Now comes the consecration to Saint Joseph. O my beloved Saint Joseph, adopt me as thy child. Take care of my salvation. Watch over me day and night. Preserve me from the occasion of sin. Obtain for me purity of soul and body. Through thy intercession with Jesus, grant me a spirit of sacrifice, of humility and self-denial, a burning love for Jesus in the Blessed Sacrament, and a sweet, tender love for Mary. My mother Saint Joseph, be with me living, be with me dying, and obtain for me a favorable judgment from Jesus, my merciful Savior. Amen. Now you all can pray for your requirements and your wishes to Saint Joseph. Close your eyes and pray to him. Hindi में प्रार्थना। हे धन्य Joseph, क्या हमें अपने कष्टों में आपका सहारा है?
और आपके पवित्र जीवन साथी की मदद की याचना करने के बाद हम आत्मविश्वास के साथ आपके संरक्षण का भी आह्वान करते हैं। उस दान के द्वार जिसके द्वारा आप परमेश्वर की बेदाग कुंवारी माँ से जुड़े थे और उस पिता के स्नेह के द्वारा जिसके साथ आपने बालक यीशु को गले लगाया था, हम आपसे विनती करते हैं और हम विनम्रतापूर्वक प्रार्थना करते हैं कि आप यीशु मसीह द्वारा खरीदी गई विरासत पर कृपापूर्वक दृष्टि डालें। उनके खून से और अपनी शक्ति और ताकत से हमारी ज़रूरतों में सहायता करें। पवित्र परिवार के सबसे सजग संरक्षक यीशु मसीह के चुने हुए लोगों की रक्षा करें। सबसे प्यारे पिता, त्रुटि और भ्रष्टाचार के सभी दुख दयापूर्वक स्वर्ग में हमारी सहायता करें। सबसे शक्तिशाली संरक्षक अंधेरी की शक्तियों के साथ हमारे इस संघर्ष में, और जैसे आपने पहले बालक यीशु को उसके जीवन के सर्वोच्च संकट से बचाया था, वैसे ही अब भगवान के पवित्र चर्च को दुश्मन के जाल से और सभी विपत्तियों से बचाएं। हम सभी को अपने निरंतर सुरक्षा के अधीन रखें ताकि हम आपके उदाहरण और आपकी सहायता से समर्थित हो सकें, एक पवित्र जीवन जीने में सक्षम हो सकें, एक सुखी मृत्यु मर सकें और अंत में स्वर्ग में चिरस्थायी आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। हे मेरे प्यारे St Joseph, मुझे अपने बच्चे के रूप में अपनाओ, मेरे उद्धार का ख्याल रखो, दिन रात मेरी देखभाल करो।
पाप के अवसर से मेरी रक्षा करो। मेरे लिए आत्मा और शरीर की पवित्रता प्राप्त करो। यीशु के साथ आपकी मध्यस्थता के माध्यम से मुझे बलिदान, विनम्रता और आत्मत्याग की भावना, धन्य संस्कार में यीशु के लिए एक ज्वलंत प्रेम और मेरी माँ मैरी के लिए एक मधुर कोमल प्रेम प्रदान करें। St Joseph, मेरी जीवित रहने में मेरे साथ रहो, मेरे मरने में मेरे साथ रहो और मेरे दयालु उद्धारकर्ता यीशु से मेरे लिए अनुकूल न्याय प्राप्त करो। आमेन। अब आप सब अपनी अपनी प्रार्थनाएं St Joseph से कर सकते हैं।